यार हम सब लोग एपल को बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं बहुत ही जब रुजयस्ट कमपनी है बहुत सारे प्रोडेट्स बनाती है और मार्केट में सबसे तगड़ी कल्ट फॉलॉइंग एपल की है लेकिन जब भी हम एपल के बारे में सोचते हैं क्या कभी लगता है कि दोसरी कमपनी क्या एपल जैसा स्टेटस का भी अचीव कर पाईगी सच बात बताओं मार्केट में कोई भी स्मार्टफोन कमपनी नहीं है जो इस स्टेटस को अचीव कर सके यानि कि आप समझ के रखिए चाहें किसी भी कमपनी की बात कर ले वो कितना भी अपनाओं को एपल से कमपनी कर ले वो एपल का स्टेटस अचीव नहीं कर सकती क्योंकि मॉबाइल फोन के पिस पेस में वो कहानी बचे नहीं है अगर लेटरली अगर मैं मॉबाइल फोन के बारे में बात करो तो यार सबसे पहले तो कोई तीसरा OS यहां पे मार्केट मी नहीं आने वाला इसके बाद मार्केट में गिनचोंगे कुछ एकात कोई कम्पनी आ सकती है इसके लावस जादतर कम्पनी के लिए रास्ते बंध हो चुक है मार्केट पहले से ज़्यादा सचुरेट भी हो चुक है, सारी चीज़े हो चुक है, बहुत सारा इनोवेशन आलरे नी किया जा चुक है, अब आप समझ के रखे कि मॉबाइल पॉन के स्पेस में, यहाँ पे कोई एपल जैसे कमती नहीं बन सकती, चाहे हों किती भी कोशिश कर लेकिन यह टेक्न लॉजी के स्पेस में कोई दूसरी एपल बन सकती है, वैल यह तो पॉसिवल है ना, क्योंकि दुमिया देखा जाए, तो पलपल बनती रहती, अलग अलग जाके अलग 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 you innovation होते रहती है, inventions होते रहते है, और इसी के चलते मार्केट में नए नए टैप के प्रोडक्स आते है ताब एक कहानी बनती है कि क्या कोई Apple जैसी कमतनी बन सकती यानि कि कैसी कमतनी जो अपना स्टेटास और कल्ट बिलकुल Apple जैसा कर ले खेर कुछ ऐसी कमतनी के बारे में बात करने करिए के बारे में यूमेन एक एक अपना एक आया हे ले इसके नर इसका है यह तक कर सकता है देखो सिंपल सी बात है कि जब तक आप एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे जब तक आप रिस्क नहीं लोगे तब तक आप आके नहीं पढ़ सकते क्योंकि मेरको आज भी याद है जब 2007 में स्टीम जॉब्स ने आइफोन लॉंच किया था उस जमाने के माइक्रोसॉट के सीई उस टीम बालबर में बोला था यह इस प्रोड़क को कौन लेगा लोगों को माइक्रोसॉट की एप्स चाहिए यह चाहिए इसके अंदर तो कोई इंटरस्टेट होगा भी ने लेकिन उसके बार माइक्रोसॉट का फोन डिविजन खतम हो गया लेकिन आप अपनी आवास इसको इंटरेट कर पाएंगे लेकिन इसी के साथ इसके अंदर आपको एक प्रोजेक्टर भी देखने को लता है जो कि आपके हाथ पर प्रोजेक्ट कर सकता है और उसको बहुत ही अलग तरीके से इंटरेट कर सकते हैं AI PIN को जो इनिशनली डेमोस आये वह काफी जादा वेक थे जो कुछ महीने पहले आयते और वह बिल्कुल भी प्रोमेसिंग लग रहा था लेकिर रिसेंट में जब उन्होंने नए दुवारा से वीडियो से रिलीज करें और उसके बारे में दुवारा से बता है तो बहुत ही जादा रिफाइंड और के लिए जो डैवलपर्स को मदद करेंगी कि आपको एक अलग टैप के एक्स्पीरियस दिया साथ सके कुल बिला के बात यह कि सारे के सारे जो काम होते किसी ने किसी एप से कर सकते लिगिन जो एपस होती वह हम पिछले 10 साल से जादा लंबे समय से चला रहे है और अब एक टान आ गया है जब इन पुराने एप वाले एको सिस्टम को रिप्लेस किया जा और एक नए टैप के हाड़वेर को लाई कर आए जाए अब देखो AI पन अच्छा होगा कि बुरा होगा इसके बारे में नहीं कह सकते कंजूमर इसे लेंगे या नहीं लेंगे इसके बारे में Rabbit R1 यह एक अलत टैप के डिवाइस है जिसे यहाँ पर यह सोच की बनाई है कि यहाँ पर स्मार्टफोन के अलावा भी आप इसे कर सकते हैं छोटा से डिवाइस रहेगा एक छोटी सी टचस्रीन होगी रूटेटेबल कैमरा होगा लें इसका जो में फीचर है वो है इसके इ देखेगा सीखेगा और उसके बाद आपको डिरेक्ली डाल कर देगा यानि की यूजर का जो इंपुट होता है वो कम से कम होगा लेकिन आपको जादा से जादा आउटपुट देखने को मिलेगा आज के पुराने मोबाइल फोन के सिस्टम में रहता है कि एपस है बहुत ज आपको बोले से सारी के सारी चीज़े हो जाएंगी लेकिन बात यह कि इसके भी मार्केट में अभी किसी ने किया कमपनी के बाहर अभी यह जो प्रॉडक्ट है यह नहीं गया है और देखने वाली बात है कि अब जब कुछ महीनों में मार्केट में आगा तो लोग इसे किस से अड़ेट करते हैं हाला कि इस प्रॉड़क्ट के प्राइसिंग काफी जाद कम है तो काफी साल ओफ हो सकता है इस प्रॉड़क्ट को इनिशली हपर पर पर चेस भी करें लेकिन देखने वाली बात है क्या यह प्रोड़क्ट क्या इस टैक के दूसरे जो AI हार्ड़ेवेर के product होते हैं कि अब market भी अफनी अलग जगे बनाते हैं क्योंकि इस टैक्टी जो technology इस टैप को जो product होता है हमने पहले कपी नहीं देखा लेकिन फिर भी इसको इस तरीके से design नहीं किया है कि आपके smartphone को हपे replace कर दे Rabbit ने उसको क्या किया है कि हर एक काम को थोड़ा simplify कर दिया है ताकि user interaction screen या बोलना आपको कम से कम पड़े चीज़े smoothly हो जाए इसके साथ ही अगली जो company वो है teenage engineering हभी तक हमने rabbit की बात करी है लेकिन क्या आप लोग का वालों में जो rabbit कमतनी रहती है इसका जो software होता है वो तेन लो और music lover, creatives इनको काफी जादा पसंद आते हैं इवन बात करें nothing company ने जब उतना year one निखा ला था तो उसका जो design था न वो भी यहाँ पे teenage engineering ने किया था देखो कहने की बात है कि teenage engineering एक ऐसी company जो अपने hardware के design और unique aesthetics पे बहुत जादा फोकस करती है यह prioritize करती कि उसके product देखने मे बिलकुल ही अलग लगे और यह एक ऐसी चीज़े जो आज से पहले मैंने Apple में भी देखी थी Apple अपने हर product को देखने में बहुत ही जादा stylish बनाती है उसकी packaging पे बहुत जादा ध्यान देती है हाला कि teenage engineering के कोई ऐसे particular products नहीं है जो आप यहाँ पे जानते हो जैसे कि उनका जो products वगरा design वगरा करती है यहां तक की बात की जाए तो इस company का objective यह है कि यह लोग experiment पर काम करते हैं और उनके लिए तो key to success है वो है experiment बेसिकली बात की जाए तो यह एक ऐसी company के बारे बात करो जिसके शाद products आपका भी देखो ही नहीं लेकिन इस company का जो design होता है दूसरी company इस चीजे try out करते हैं इन्हें पता है कि market के अंदर कोई चीज लेकर आएंगे चलेगी कोई चीज नहीं चलेगी लेकिन इनका concept है कि अगर आपको market में अगर आगे चलेगी कुछ बड़ा करना है या कोई भी नहीं चीज करनी है तो आपको बहुत जादा experiment करने पड़ेंगे सिर लाते गया और उसी को और जादा आगे लेकर चलते चलेगा यह मोबाइल फोन इंडस्ट्री में बहुत जादा कॉमन हो गया देखो प्रॉब्लम तब आती जब आप बिल्कुली नया इंवेशन कोई नहीं चीज करने का try out करते हो और जब आप ग्राउंड से कुछ नया करत जैसे भी तक नहीं कर पाया तो दोस्तों यह तीन ऐसी कमतिनी मेरे को मार्केट में ऐसा लगती आपल कमतिनी साल उपर आनी कमतिनी इसको 30-40 साल लग गया मार्केट में ऐसा स्टेटस अचीव करने के लिए एक time तो Apple के साथ ऐसा था कि ये लोग market से बिलकुली खताव होने वाले थे लेकिन धीरे धीरे इसकी कहानी बतली और आथ के समय में ये कोई companies है ये हो सकता है कोई नई चीज ट्रै आओट कर रहे है हो सकता है चीज चले हो सकता है चीज नहीं चले आप लोग क्या लगता है कि Apple की जैसी कल्ट फॉलिंग कोई दूसरी कम नहीं वैसा innovation है वैसा आप कोई दूसरा ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा ये बाद नीजे कमेंट बताओ थेंक्यों के वीडियो देखने के लिए पसलता है तो सब्स्क्राइब करो चैनल को मैं वसले दोले ले ले लुगा तो ने गिन द अबाएगा